नमस्ते, मेरा नाम है अम्बरीश नाथ और इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आपका offline Business है, आप कोई भी स्टोर चलाते हैं, लोकल स्टोर चलाते हैं, offline स्टोर चलाते हैं, किराने का दुकान चलाते हैं, तो आपके offline Business के लिए ऑनलाइन कस्टमर्स कहाँ से लाएंगे, किस तरीके से आप ऑनलाइन कस्टमर्स पा सकते हैं और किस तरीके से अपने बिजनेस को और भी सस्टेन कर सकते हैं। क्योंकि अभी आपको ऐसा पता है कि कोरोना की वजह से सब कुछ बंद हो चुका है या कस्टमर आपके दुकान में जो आते थे वो कम हो गया है। अभी ऑनलाइन के माध्यम से आप कैसे अपने बिजनेस को ग्रो कर सकते हैं और कैसे ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर तक आप पहुंच सकते हैं, इस वीडियो में मैं आपको पूरा डिटेल्स बताऊंगा। तो एंड तक देखिएगा, सारा डिटेल्स आपको मिल जाएगा सिर्फ StartupYogis पे। तो शुरू करने से पहले मैं आपका स्वागत करना चाहता हूं हमारे चैनल StartupYogis में, जहां पे हम startup Business के बारे में डिस्कस करते हैं ताकि आपको आपका जो बिजनेस आप शुरू करना चाहते हैं, शुरू कर चुके हैं, उसको कैसे आप ग्रो कर सकते हैं, ग्रो ग्रो करने के साथ साथ कैसे उसको एक सक्सेसफुल बिजनेस तैयार कर सकते हैं, सारे कौशल आपको यहाँ पे सीखने को मिलते हैं सरल हिंदी भाषा में। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो Subscribe करें हमारे चैनल को। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन क्वेरी है तो हमें कमेंट सेक्शन में बताएं ताकि हमारी टीम आपको मदद कर पाए और हमारे Telegram Group के साथ भी आप जुड़ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो जब भी आप बिजनेस शुरू करते हैं ना, आपको ये समझना पड़ेगा कि offline और Online Customer में डिफरेंस क्या है। आ, आपको बोलोगे offline मतलब आपकी दुकान में आके ले रहा है, ऑनलाइन मतलब आपसे जो ऑनलाइन में सामान आपसे परचेज कर रहा है, यही है। पर और भी इसका बेसिक ये तो आपको पता है, पर इसमें बहुत सारी चीज़ें भी इन्वॉल्व होती हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि आप जब offline या Online Customer एक्वायर कर रहे हैं उसका प्रोसेस क्या होता है। जब आप Offline Customer मतलब आपकी दुकान में आकर कोई सामान खरीद रहे हैं, उसको आप किस तरीके से एक्वायर कर रहे हैं, यानी किस तरीके से उसको आप कन्वर्ट कर रहे हैं। तो ये ये आपकी चीज़ें जब आप offline Business शुरू करते हैं, क्योंकि अगर आप अभी कोरोना की वजह से तो आपका लोकल रीच जो है वो कम हो चुका है, आपका फुटफॉल जो है वो कम हो चुका है, पर offline Business का ये एक चीज़ होता है कि आपका लिमिटेड रीच होता है, मतलब दो तीन किलोमीटर चार किलोमीटर के अंदर ही जितने भी सारे पॉपुलेशन है वही आपके दुकान में आने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। आपका फुटफॉल और आई बॉल बहुत रिक्वायर्ड होता है। फुटफॉल मतलब जितने ज़्यादा कस्टमर आपके दुकान में आएंगे उतने ज़्यादा कन्वर्शन होने के चांसेस है, उतने ज़्यादा रेवेन्यू जनरेशन होने के चांसेस है, उतने ज़्यादा सेल होने के चांसेस है। और उसके लिए आपको कैसे एडवर्टाइजमेंट करना पड़ेगा, लोकली आपको एडवर्टाइजमेंट करना पड़ेगा, लोकल बिलबोर्ड लगाना पड़ेगा, आपको पोस्टर चिपकाना पड़ेगा। तो लोकली आप केबल टीवी में उसका एडवर्टाइजमेंट करेंगे लोकल कस्टमर्स को अट्रैक्ट करने के लिए। और शॉप लोकेशन भी बहुत मैटर करता है। अगर आपका दुकान इस जगह, ऐसे जगह पे जहाँ पे लोगों को दिखता नहीं है, जाने में दिक्कत होती है, तो फिर कस्टमर ज़्यादा आएंगे या कम आएंगे? डेफिनेटली कम आएंगे। पर अगर आपका जो दुकान का जो लोकेशन है बहुत बढ़िया जगह पे है, बहुत ज़्यादा बहुत सारे लोग वहाँ पे आते जाते हैं, पार्किंग की सुविधा है, किसी मॉल पे आपने दुकान को खड़ा किया है, तो वहाँ पे आपका लोकेशन पे ज़्यादा से ज़्यादा फुटफॉल होगा। और वर्ड ऑफ माउथ भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि आप जब अच्छा सर्विस दोगे, आप अच्छा प्रोडक्ट दोगे, अच्छा आप कस्टमर सर्विस प्रोवाइड करोगे, तो वर्ड ऑफ माउथ की वर्ड ऑफ माउथ को इस्तेमाल करके आप ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर्स को अपनी तरफ आकर्षित कर सकते हैं। तो अब ये तो आप समझ गए कि किस तरीके से आपका ऑफलाइन में कस्टमर आपको मिलेगा। तो अभी चलिए बात करते हैं कि ऑनलाइन में कस्टमर्स आपको कैसे मिलते हैं। तो जब आप ऑनलाइन कस्टमर्स ढूंढ रहे हैं तो यहाँ पे अगर सोचिए कि मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, आप दिल्ली में बैठ के देख रहे हो, आप सिंध में बैठ के देख रहे हो, आप बांग्लादेश में बैठ के देख रहे हो, इसका मतलब ये हो जाता है कि the customer is not dependent on the location. कहीं से भी आपका कस्टमर आ सकता है, वर्ल्ड वाइड कहीं से भी आ सकता है, पर यहाँ पे आपको उसके पास पहुँचना पड़ेगा। You have to reach out to the customer and they can come from anywhere. और यहाँ पे सेल्स हुक और सेल्स फनल बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर मैं आपको कोई भी सामान में बेच रहा हूँ, Youtube में आप हज़ारों वीडियोस होते हैं, हर दिन आपके पास मैसेजेस आते हैं, स्पैम आता है, आपको यहाँ पे इस तरीके से आपको हुक बना के रखना पड़ेगा। हुक का मतलब किस लिए कस्टमर आपके पास आपके तरफ आकर्षित होगा, आपको ऐसा कुछ देना पड़ेगा कस्टमर को ताकि कस्टमर आपके पास भागे भागे आए। तो यहाँ पे आपको सेल्स हुक सही तरीके से बनाना है। सेल्स हुक का मतलब एक के साथ एक फ्री, ये पीने से आपका वजन घट जाएगा, ये पीने से आप वज़न आपका बढ़ जाएगा, ये अगर पिएंगे तो आपका स्वास्थ्य बहुत अच्छा होगा, ये अगर पिएंगे, ये अगर खाएंगे तो आपको कोरोना नहीं होगा। तो ऐसे टाइप का सेल्स हुक आपको तैयार करना पड़ेगा जो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अट्रैक्ट करता है। और यहाँ पे सेल्स फनल भी बहुत इंपॉर्टेंट। सेल्स फनल का मतलब ये हो जाता है कि जब आप 50 कस्टमर ला रहे हैं, 50 लीड लेके आ रहे हैं, 50 लीड में से तो 50 कस्टमर नहीं बनने वाले हैं, हर कोई कन्वर्ट नहीं होने वाला है, उसमें से 5 कन्वर्ट होंगे, 4 कन्वर्ट होंगे, 2 कन्वर्ट होगा। तो आपको सेल्स फनल इस तरीके से तैयार करना पड़ेगा। उसका डिटेल्स में मैं एक वीडियो बनाऊंगा, सेल्स फनल क्या होता है, कैसे आप तैयार कर सकते हैं। सेल्स फनल आपका अगर बढ़िया होता है तो फिर आपके ज़्यादा से ज़्यादा कन्वर्शन होंगे, और ज़्यादा कन्वर्शन का मतलब क्या होता है, ज़्यादा रेवेन्यू। और यहाँ पे कॉल टू एक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। जब भी आप कोई भी वीडियो बनाते हैं, जैसे डॉक्टर इंडिया, डॉक्टर बिंद्रा का या कोई भी हिमेश मदान का आप वीडियो देखोगे, वहाँ पर वो क्या कहते हैं कि अगर आपको अपना लाइफ बदलना है तो इस नंबर पे कॉल कीजिए, इस नंबर पे कॉल कीजिए, आपका लाइफ बदल जाएगा, आप ये कोर्स खरीद सकते हो, बड़ा बिजनेस का आप एसोसिएट बन सकते हो। तो ये कॉल टू एक्शन होता है ताकि आप उनको कॉल करें, उनको आप एक एक्शन लेंगे ताकि आप उस बिजनेस तक पहुंच पाए। तो इसी तरीके से आपको कॉल टू एक्शन भी आपका बढ़िया होना पड़ेगा। तो आप Online Customer कैसे पा सकते हैं? ऑब्वियसली अगर आपको Online Customer चाहिए तो डिजिटल मार्केटिंग करना पड़ेगा। डिजिटल मार्केटिंग आपने सुना ही होगा, बहुत सारे आपको वीडियो जानने को मिलते हैं। इंटेलेक्चुअल इंडिया जो I forgot विकास खन्ना या some Khanna, I don't remember, इसलिए अपोलोजाइज। तो उनका अपना डिजिटल मार्केटिंग का एजेंसी है या इंस्टीट्यूट है जहाँ पे डिजिटल मार्केटिंग सिखाते हैं। तो बहुत सारे ऐसे कोर्सेज आपको मिल जाएंगे, यूडेमी में मिलेंगे, Youtube में मिलेंगे, बहुत सारे हैं। तो आप Facebook ऐड के जरिए कस्टमर्स तक पहुंच सकते हैं, गूगल ऐड के जरिए कस्टमर्स तक पहुंच सकते हैं। अगर आप कोई भी सर्विस या कोई ट्यूशन सेंटर चलाते हैं, कोई भी सामान अगर बेचते हैं लोकली, तो आप खुद को जस्ट डायल में रजिस्टर कर सकते हैं, वहाँ पर आप लीड जनरेट कर पाएंगे। अगर आप कोई भी प्रोडक्ट प्रोडक्ट बेचते हैं या कोई भी सामान, हार्डवेयर का सामान कुछ भी बेचते हैं, तो आप इंडिया मार्ट में रजिस्टर कर सकते हैं खुद को। और अगर आप कोई भी खाने का सामान बेचते हैं, फास्ट फूड रेस्टोरेंट है, तो आप खुद को स्विगी पे रजिस्टर कर सकते हैं। तो ये सब प्लेटफॉर्म, ये मैंने आपको प्लेटफॉर्म कह दिया, ये आपका लीड जनरेशन हो गया, ये आपका प्लेटफॉर्म हो गया, जस्ट डायल, इंडिया मार्ट, स्विगी, बहुत सारे अलीबाबा, ईबे, बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म्स हैं, अमेजोन है, वहाँ पे जाके आप अपना जो प्रोडक्ट और सर्विस है वो सेल कर सकते हैं।
आपको यहाँ पे अपना रेफरल प्रोग्राम तैयार करना पड़ेगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आपके जो एग्जिस्टिंग कस्टमर्स है वो ज़्यादा कस्टमर आपको रेफर करें, ताकि उनको भी एक एडेड बेनिफिट मिलेगा। आपके पास अगर कोई डेटाबेस है, एसएमएस और मेल ब्लास्ट, उनको हर दिन करते रहिए, ब्लास्ट करते रहिए, हैमर करते रहिए, इससे आपका ज़्यादा से ज़्यादा लीड जनरेशन होगा। एफिलिएट मार्केटिंग आपको पता ही है एफिलिएट मार्केटिंग क्या होता है। डिजिटाइजेशन ऑफ योर बिजनेस मतलब आपने अपना बिजनेस जो है उसको डिजिटाइज कर लिया। कैसे? आपने व्हाट्सएप में अपना कोर्स बना लिया है, व्हाट्सएप में अपना स्टोर बना लिया है, या आपने शॉपिफाई में अपना वेबसाइट बनाया, ई कॉमर्स वेबसाइट बनाया जहाँ पे आप अपना प्रोडक्ट या सर्विस जो है वो सेल कर रहे हैं। उसी के साथ साथ सिर्फ प्रोडक्ट बेचने से ही होगा, आपका कस्टमर सर्विस भी अच्छा होना पड़ेगा ताकि आपका कस्टमर का रिस्पॉन्स भी अच्छा हो। क्योंकि सामान बेचने के बाद सिर्फ सामान बेचने तक ही अगर आपका सर्विस अगर रहता है या आपका अगर आपका रोल रहता है तो ज़्यादा कस्टमर नहीं आएंगे, उनको सर्विस चाहिए होता है। Because any customer is going to take your hardware और software if you are solving their problem. अगर आप उनका प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं तभी वो आपके पास आएंगे, तो आपका कस्टमर सर्विस भी अच्छा होना पड़ेगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि अगर आप इसको मिस आउट करते हैं, आप जो भी सामान बेचो, जितना भी अच्छा सामान बेचो, अगर आप प्रॉब्लम नहीं सॉल्व करते हैं, सर्विस अच्छा नहीं देते हैं, तो कोई भी कस्टमर आपके साथ नहीं टिकेगा। तो इस पर आपको ध्यान रखना पड़ेगा। उसी के साथ साथ अगर आपको रेगुलर अपडेट चाहिए तो आप हमारे Telegram Group के साथ जुड़ सकते हैं, StartupYogis आप सर्च कीजिए टेलीग्राम में, वहाँ पे जुड़िए, आपको रेगुलर अपडेट्स मिलेगा। कोई भी क्वेश्चन क्वेरी है वहाँ पे पूछ सकते हैं। उसी के साथ साथ हम कुछ क्लासेस हम शुरू करेंगे स्टार्टअप के बारे में और आपको हम मदद करेंगे। एक काइंड ऑफ इंक्यूबेशन सेंटर हम तैयार करेंगे ताकि आपका जो बिजनेस है वहाँ पर हम हैंड होल्डिंग करेंगे ताकि आप अपने बिजनेस को आगे लेके जा सके, सक्सेसफुल बिजनेस शुरू कर सकते हैं। तो तब तक इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जुड़े रहिए। वीकली मैं वीडियोस बनाने की कोशिश करूंगा, एक शेड्यूल बनाने की कोशिश करूंगा, क्योंकि अभी हमने बांग्ला और हिंदी का, इंग्लिश का चैनल लॉन्च किया है। सो हमारे साथ जुड़ी रहिए। Thank you, take care, bye bye, जय हिंद। और दस हज़ार सब्सक्राइबर होने वाले हैं, तो हेल्प कीजिए हमें उस मुकाम तक पहुंचने के लिए। Thank you.